Hello guys, welcome to Study IAS। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा biogas के बारे में। अभी हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है, तो देखिए दोस्तों, बेसिकली क्या हुआ है, रिसेंटली सेंटर ने यहाँ पे अनाउंस किया है कुछ प्लान्स हैं जिसके तहत हम लोग यहाँ biogas के प्लांट्स को देखने वाले हैं। ओके, और वहाँ पे हमें ये भी देखने को मिलेगा कि जो CBG है इसकी सेल मैंडेटरी होने की बात भी आई है। आज की वीडियो में हम लोग ये तो बात देखेंगे कि आखिर ये क्या बात है, क्यों ये बात न्यूज़ में है, पर उसके साथ हम ये भी देखेंगे कि biogas हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। ओके, तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा, काफ़ी मज़ा आएगा आपको और काफ़ी सारी बीते चीज़ें भी जो हैं मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। अब कुछ भी स्टार्ट करने से पहले बता दूँ आपको कि अनअकैडमी के परफॉर्मेंस पिछले दो सालों से आप लोग देख सकते हैं, that is very very good. Okay, zero percent की ई का फ़ायदा आपको आज से ही मिलता है, अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करेंगे तो ये फ़ायदा आपको मिलेगा ही मिलेगा। साथ ही दोस्तों, ओल्ड राजेंद्र नगर में भी अनअकैडमी सेंटर जो है वो नया नया लॉन्च हो गया है और वहाँ पे भी 2024 के फाउंडेशन बैच की जो एडमिशन है ये ओपन है। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग यहाँ पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, बेसिकली क्या हुआ था, जब हमारे यूनियन बजट आया 2023-24 का, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया क्लीन एनर्जी पे। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए इन्वेस्टमेंट टुवर्ड एनर्जी ट्रांजिशन और नेट ज़ीरो जो ऑब्जेक्टिव है हमारा उसको। देखिए दोस्तों, इसके तहत मैं बताऊं, इसी में दस हज़ार करोड़ रुपए जो हैं वो दिए गए हैं, जहाँ पे 500 नए waste to wealth plant under Gobardhan galvanising organic bio agro resources Dhan scheme के तहत आप कह सकते हैं वेस्ट टू वेल्थ प्लांट्स बनाए जाने वाले हैं। 500 जो नए प्लांट होंगे दोस्तों, उसमें 200 जो होंगे वो compressed biogas plant होंगे, जिसके अंदर दोस्तों 75 इन सिटीज़ और बाकी 300 जो हैं वो कम्युनिटी और क्लस्टर बेस्ड प्लांट होने वाले हैं। देखिए biogas की अगर मैं बात करूँ आपसे, तो biogas जो है वो खुद में ही एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, ओके, और वो इंश्योर करती है एनर्जी सिक्योरिटी को भी। साथ ही दोस्तों, हमारे लिए अगर जो डिपेंडेंसी रिप्लेस करना है हमें, फॉसिल फ्यूल पे जो हमारी डिपेंडेंसी हो रखी है, उसके लिए biogas जो है वो सबसे बड़ा और सबसे आप कह सकते हैं निर्भर करने वाला हमारे लिए ऑप्शन रहने वाला है। अब देखिए biogas जो है वो मिक्सचर होता है मीथेन का, कार्बन डाइऑक्साइड का और भी काफ़ी सारी गैसेस का। ये प्रोड्यूस करता है दोस्तों एनारोबिक फर्मेंटेशन, जो भी आप कह सकते हैं ऑर्गेनिक मैटर होते हैं उनके, और एक ऑक्सीजन फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाता है। Biogas बेसिकली वेस्ट बनता है, ये बात आप लोग जानते ही हैं। तो उसी तरीके से आपको बता दूं, इसकी प्रोसेस जो होती है वो ऑर्गेनिक मैटर में ही रहती है। ओके, देखिए जो ऑर्गेनिक मैटर आप कह सकते हैं प्रोड्यूस किए जाते हैं biogas में, वो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होते हैं। ओके, जिसमें एग्रीकल्चर वेस्ट हो गया, एनिमल वेस्ट हो गया, डंग वगैरह, ओके, ये सब होता है।
जनरली जनरली दोस्तों आपको बता दूं मैं कि चार स्टेजेस में यहाँ पे फर्मेंटेशन जाता है, जिससे क्या होता है कि एक ऑर्गेनिक मटेरियल जो कि हमने देखा यहाँ पे एग्रीकल्चर वेस्ट, एनिमल वेस्ट, ये ऑर्गेनिक मटेरियल biogas में कन्वर्ट होता है। पहला स्टेप है आपका हाइड्रोलिसिस। इसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स का ब्रेकडाउन होता है। दूसरा आपका स्टेज है एसिडोजेनिस। इसके अंदर क्या होता है, जो एसिडोजेनिक बैक्टीरिया होता है बेसिकली, ओके, वो बदलता है शुगर में, और जो अमोनिया एसिड होता है वो बदलता है carbon dioxide, organic acid, hydrogen ammonia में। थर्ड दोस्तों आपका स्टेज होता है एसिटोजेनिस। इसके अंदर क्या होता है, जो ऑर्गेनिक एसिड होता है ये ट्रांसफॉर्म करता है खुद को एसिटेट में। ओके, एंड फाइनल स्टेज में दोस्तों जो यहाँ पे मीथेनोजेन होता है वो ब्रेक होता है एसिटेट में, और उसकी वजह से हमें मिलता है क्या है, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद हम लोग इसे आप कह सकते हैं आगे प्रोसेस में लेके जाते हैं कि उसको हम लोग यूज़ कर सकें as a energy source. Okay, तो ये चार स्टेप के बारे में आप ध्यान रखिएगा, हाइड्रोलिसिस, एसिडोजेनिस, एसिटोजेनिस और मिथोजेनिस। तो ये आप कह सकते हैं चार स्टेज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो compressed biogas होती है ये ऐसी biogas होती है जो कि एक प्योरीफाइड और अपग्रेडेड रहता है 98% की प्योरिटी का। ओके, इसको हम लोग ग्रीन फ्यूल के नाम से भी जानते हैं। ग्रीन फ्यूल के तरीके से भी हम यूज़ करते हैं इसे ट्रांसपोर्टेशन या फिर सिलेंडर को भरने में भी। देखिए जो प्रोसेस है, आप क्या बता दूं कि इसको इतना बनाने में ही biogas को compressed biogas बनाने में कितना होता है, तो 250 बार का जो प्रेशर है, बार जो है वो प्रेशर की यूनिट है, 250 बार का जो है प्रेशर आप लोग जब डालेंगे तब यहाँ पे आपको compressed biogas मिलेगी। नाम से पता लग रहा है कंप्रेस्ड मतलब कि प्रेशर डाला गया है। एक टर्म यहाँ पे दोस्तों आता है बायोमीथेन। देखिए आपको बता दूं मैं, बायोमीथेन जो है उसे हम लोग कहते हैं रिन्यूएबल natural gas भी कहते हैं। ओके, और ये लगभग आप कह सकते हैं प्योर सोर्स रहता है मीथेन का, जो कि आप कह सकते हैं अपग्रेडिंग biogas या फिर गैसिफिकेशन ऑफ सॉलिड बायोमास को मिलाने के बाद, जिसे हम लोग कहते हैं मीथेन, मिथेनेशन जिसे कहते हैं, उसके बाद पता लगता है हमें। देखिए दोस्तों जब हम लोग सी ओ टू रिमूव करते हैं या फिर कोई भी आप कह सकते हैं कंटेनमेंट्स जो भी biogas में प्रेजेंट है उसे जब हम रिमूव करते हैं तब हम उसे कहते हैं अपग्रेडेशन। तो आपको पता लगे कि अपग्रेडेशन प्रोसेस में होता क्या है। अब काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स हैं जो कि लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। ओके, biogas के लिए पहला है दोस्तों sustainable alternative to more affordable transportation programme, जो कि 2018 में लॉन्च हुआ था। यहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो एनकरेज कर रही है बिजनेस वगैरह को कि आप लोग प्लांट भी लगाएं biogas के, CBG के प्लांट लगाएं, ऑयल जो मार्केटिंग कंपनीज है उनको यहाँ पे CBG देना, ये सब काम कर रही है। फिर गोबरधन है हमारा galvanising organic bio agro resource, इसको भी लॉन्च किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रैल 2018 के अंदर। और ये दोस्तों एक पार्ट है as a biodegradable waste management component का अंडर स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, उसके तहत ये आता है आपका गोबरधन। थर्ड है दोस्तों वेस्ट टू एनर्जी डिवीजन, जो कि आप कह सकते हैं लाया गया by the ministry of new and renewable energy के द्वारा। साथ ही दोस्तों इसको यहाँ पर बता दूं 5 साल का ये एक पूरा प्रोग्राम रहने वाला है under the national bio energy programme 21-22 से लेके 25-26 तक। तो आप कह सकते हैं ये जो है ये 5 साल का पूरा प्रोग्राम है जिसके तहत पूरे तरीके से ध्यान दिया जाएगा biogas उससे रिलेटेड या फिर गैस के बारे में।
ओके, अब काफ़ी सारे एडवांटेज हैं। पहला एडवांटेज तो मैंने बताया आपको स्टार्टिंग में ही, दैट इज़ एनवायरनमेंट फ्रेंडली, बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली है दोस्तों, रिन्यूएबल है। ओके, और आप कह सकते हैं लेस एनर्जी चाहिए होती है biogas को बनाने में भी। दूसरी बात दोस्तों क्या है इसमें कि जो मीथेन है वो काफ़ी हायर ग्रीन हाउस या फिर वार्मिंग पोटेंशियल रखती है देन कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, तो यहाँ से भी क्या होता है कि जब हम लोग इसे कैप्चर करते हैं तो हम कम्बस्ट करते हैं मीथेन को कि हम लोग उससे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर सकें, जिससे कि ओवरऑल यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग भी कमी होती है। एनर्जी डाइवर्सिफिकेशन क्या है दोस्तों, तो जो biogas है ये प्रोड्यूस करती है reduce reliance on fossil fuels, जैसे कि ऑयल या फिर कोल हो गया। फिर आता है आपका रिन्यूएबल। देखिए जो रॉ मटेरियल्स हैं जो कि यूज़ होते हैं biogas में, वो प्रोडक्शन लेके आते हैं रिन्यूएबल के, और जो ट्री हैं या फिर कह सकते हैं जो भी क्रॉप्स वगैरह हो गए उनको यहाँ पे ग्रो होने में दिक्कत नहीं होती है। रिड्यूस करता है दोस्तों सॉइल और वाटर पॉल्यूशन को भी। ये सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आप कह सकते हैं इस टाइम पे जो सॉइल पॉल्यूशन है ये बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं बड़ा खतरा हमें आगे आने को मिल सकता है, तो ये यहाँ पे भी फ़ायदा दे रही है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दोस्तों यहाँ यूज़ किया जाता है बायो प्रोडक्ट के दौरान। जब biogas का जनरेशन होता है ना, उस टाइम पे क्या होता है, बायो प्रोडक्ट में हमारे कुछ यहाँ पे आप कह सकते हैं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी निकलते हैं। अब उन्हें हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, आप मान लीजिए खेतों वगैरह में भी, जिससे कि काफ़ी मदद हो जाएगी हमारी। ओके, लेकिन कुछ चैलेंजेस भी आते हैं प्रोडक्शन में, ओके, और यूज़ करने में। पहला दोस्तों सबसे बड़ा यहाँ पे आप कह सकते हैं चैलेंज है वो है लैक ऑफ टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। ये हमारे पास बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत है कि हमारे पास इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी नहीं है, या फिर जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है कि नॉर्मल आदमी उसे यूज़ नहीं कर सकता। दूसरी बात आती है दोस्तों इम्प्योरिटीज़ की। जब हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं रिफाइनमेंट होती है, फिर कंप्रेशन होता है biogas का, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्फॉर्मिटीज़ आती हैं। ओके, कोरोजन वगैरह जो है ये सब होता है। अब इसकी वजह से दोस्तों इसकी मेंटेनेंस करने में बहुत पैसा लग जाता है, तो ये भी एक दिक्कत होगी। टेम्परेचर लिमिटेशन है दोस्तों, जो biogas जनरेशन है या फिर कोई और भी यहाँ पे आप मान लीजिए एनर्जी रिसोर्स है, सोलर या फिर विंड, वो कहीं ना कहीं वेदर पे डिपेंड करता है। और वेदर है दोस्तों यहाँ पे बताऊँ मैं आपको, जो आइडियल माना गया है वो है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस का। तो कोल्ड क्लाइमेट्स में दोस्तों ये दिक्कत आती ही है, ये भी एक प्रॉब्लम है। चौथी बात क्या होगी, सूटेबिलिटी फॉर मेट्रोपॉलिटन एरियाज़। अब जो यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन एरियाज़ हैं जहाँ पे आप कह सकते हैं इतना ज़्यादा नहीं मिल सकता है बेसिकली प्लांट या फिर एनिमल वगैरह नहीं मिलते हैं, वो काफ़ी मुश्किल से मिलते हैं, तो वहाँ पे आप कह सकते हैं biogas का यूज़ बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये बढ़िया है दोस्तों अगर हम बात करें रूरल या फिर सब अर्बन एरियाज़ में, पर जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं वहाँ पे तो आप लोग को गाय भैंस देखने को ही नहीं मिलेगी, तो वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि वहाँ तक आप लोग कैसे इसका यूज़ करवा पाएंगे। ओके, तो आई होप कि आपको समझ में आई होगी चीज़ें आखिर क्या है ये biogas, किस तरीके से आपको यहाँ पे जो चीज़ें समझनी चाहिए वो समझ में आई होगी। आपके क्या व्यूज़ हैं, क्या राय है, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। पर आज की वीडियो कितना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.